नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस video में मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। तो दोस्तों खुशखबरी ये है कि अगर आप भी Indian Airforce में शामिल होना चाहते हैं, Indian Airforce का हिस्सा बनना चाहते हैं और Indian Airforce को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ा सुनहरा मौका निकल कर आ चुका है। क्योंकि दोस्तों अगर आप हैं टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास हैं तो आपके पास में Indian Airforce का हिस्सा बनने का बहुत ही बड़ा मौका है। तो दोस्तों आज जो भर्ती निकली है वो Indian Airforce की भर्ती है। इसके बारे में हम आपके लिए पूरी जानकारी डिटेल्स में देने वाले हैं, जैसे इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से होंगे, इसका फिजिकल, मेडिकल, रिटन टेस्ट जो भी प्रोसेस है इसका कब से होगा, उसके बाद में इसमें हाइट की क्या रिक्वायरमेंट होगी, चेस्ट की क्या रिक्वायरमेंट होगी, जो भी इसमें मतलब दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गया, मतलब जिस तरह की भी रिक्वायरमेंट इस भर्ती से संबंधित होगी हम आपको इस video में बताने वाले हैं। तो दोस्तों आपको इस video में ए टू जेड डिटेल मिल जाएगी इस भर्ती के बारे में। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों video आपको बहुत पसंद आएगी और आप इस video को देखने के बाद में एयरफोर्स को ज्वाइन कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. लेकिन video शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. तो दोस्तों यहाँ से मैंने इसका जो Official Notification है वो डाउनलोड करके रखा हुआ है, आप देख रहे हैं यहाँ पर। तो यह है इसका Official Notification, भारतीय वायुसेना, Indian Airforce, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपके लिए बता दूं कि यहाँ पर जो आपका प्री रजिस्ट्रेशन होंगे इस भर्ती के लिए वो 10 बजे से स्टार्ट होंगे 27 सितंबर 2020 को और क्लोज हो जाएंगे 5 बजे शाम के लिए 28 सितंबर 2020 के लिए। मतलब आपके लिए ऑनलाइन प्री रजिस्ट्रेशन के लिए दो दिन का टाइम मिलेगा, 27 सितंबर 10 बजे से लेके 28 सितंबर 5 बजे तक, ठीक है। यहाँ पर आपको कौन सी वेबसाइट पर ऑनलाइन इसका रजिस्ट्रेशन करने हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों यहाँ पे www.airmanselection.cdac.in, ठीक है। इस वेबसाइट पर आकर आपके लिए इस भर्ती के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। उसके बाद में आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी दोस्तों वो आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए। बाकी जो रिक्वायरमेंट है वो मैं आपके लिए बता दूंगा बाद में। उसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पर जो आपकी डेट होगी 9 अक्टूबर 2020 से 13 अक्टूबर 2020 तक ग्रुप एक्स की भर्ती होगी, जिसमें दोस्तों आपका एक्टिविटीज़ होंगे फिजिकल टेस्ट, written test, aptitude test one and aptitude test two, ठीक है। नौ से तेरह अक्टूबर तक आपका ये होगा। उसके बाद में दोस्तों चौदह अक्टूबर के लिए रिजर्व डे रखा गया है। रिजर्व डे इसलिए रखा गया है कि नौ से तेरह अक्टूबर के बीच में अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो एक दिन के लिए आगे बढ़ा दिया जाएगा। नौ से चौदह अक्टूबर तक भी ये कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों पंद्रह अक्टूबर से उन्नीस अक्टूबर तक यहाँ पर आपका ग्रुप एक्स के लिए ही फिर से physical test, written test, aptitude test one and aptitude test two होगा। बीस तारीख को यहाँ पर रिजर्व डे रखा गया है, ठीक है। तो नौ से तेरह और पंद्रह से उन्नीस तारीख तक आपका ये टेस्ट होंगे, जिसमें आपके फिजिकल, रिटन और एप्टीबिलिटी टेस्ट वन और टू होंगे, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए जो रजिस्ट्रेशन होंगे उसके हिसाब से यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं इसके कारण यहाँ पर दोस्तों one seventy five candidates per day बुलाने का यहाँ पर दोस्तों प्रोविजन है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए इस भर्ती में देखने के लिए, तो सत्रह जनवरी दो हज़ार से तीस दिसंबर दो हज़ार तीन के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। अगर आपकी एज सत्रह जनवरी दो हज़ार बीस से तीस दिसंबर दो हज़ार तीन के बीच में है तो आप इस भर्ती में अपील कर सकते हैं, ठीक है, और अपीयर हो सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी फोर ग्रुप एक्स ट्रेड के लिए है दोस्तों। यहाँ पर इंटरमीडिएट पास होना आपको ज़रूरी है, विद आपके पास में सबसे ज़्यादा दोस्तों mathematics, physics and English with fifty percent minimum marks के साथ में होनी चाहिए। मतलब आपके लिए इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, यानी कि बारहवीं क्लास पास होना चाहिए, और आपके पास में मैथमेटिक्स, फिजिक्स और इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए, और आपके जो ओवरऑल परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट होनी आवश्यक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपके लिए मैं लेके चलता हूँ हाइट के बारे में। तो हाइट, वेट, चेस्ट के लिए मैं आपको इन्हीं की वेबसाइट पे ले चलता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये मैंने खोल के रखा हुआ है पहले से दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है यहाँ पर हाइट की रिक्वायरमेंट। तो यहाँ पर दोस्तों एयरफोर्स में जो हाइट है वो साफ साफ लिखा हुआ है, minimum height acceptable for recruits will be एक सौ बावन centimetre for the following trades minimum required height ये, ठीक है। तो जो ये ट्रेड्स दी गई हैं इनके लिए इनके सामने जो हाइट लिखी गई है इतनी हाइट की ज़रूरत है, और वैसे जो मिनिमम हाइट है एयरफोर्स में वो वन फिफ्टी टू सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर कौन कौन सी ट्रेड्स की भर्ती है उन्हीं के हिसाब से दोस्तों आपकी हाइट हो जाएगी। अगर यहाँ पर ऑटोटेक की भर्ती है तो आपकी जो हाइट होगी दोस्तों वो one sixty two point five centimetre hill area के लिए और अदर्स के लिए वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पर हाइट के बारे में दिया गया है दोस्तों पूरे डिटेल। और आपका जो वेट होगा दोस्तों, वेट आपका हाइट के हिसाब से लिया जाएगा, जैसे कि हाइट और वेट और आपकी एज के हिसाब से जो आपका वेट निकलना चाहिए वो वेट आपका होना चाहिए, ठीक है। तो इसी तरह से दोस्तों ये मेडिकल और फिजिकल क्राइटेरिया जो है वो यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे आपका पे एंड अलाउंसेस का। तो दोस्तों आपकी जो बेसिक पे होगी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी बेसिक पे होगी, ठीक है, और आपकी जो सैलरी भी बहुत बढ़िया होगी, एमएसपी भी मिलेगी आपको, जिसको मिलिट्री सर्विस पे बोलते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों आपकी यहाँ पर सैलरी होने वाली है। उसके बाद में दोस्तों इस भर्ती में बताने के लिए आपको एक सबसे मेन बात यह है कि ये जो भर्ती है दोस्तों वो भर्ती आपकी आप देखेंगे यहाँ पर दोस्तों, ये जो भर्ती है वो बिहार के कैंडिडेट्स के लिए है, ठीक है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, Indian Air Force offers opportunities for unmarried male oblique Nepali citizen from the state of Bihar. तो अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो दोस्तों आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो दोस्तों भर्ती होगी वो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो भर्ती है दोस्तों वो भर्ती इसका ये कहाँ पर होगी आप देख सकते हैं वेन्यू में दोस्तों यहाँ दिया गया है ten airman selection centre air force station Bihar Patna, ठीक है। तो ये जो भर्ती होगी दोस्तों वो होगी ten air force station Bihar Patna, ठीक है। तो ये पटना में दोस्तों ये भर्ती होगी, काफ़ी अच्छी भर्ती है दोस्तों। अगर आप टेन प्लस टू पास हैं और इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस भर्ती में शामिल हों और इंडियन एयरफोर्स का हिस्सा बनें। तो दोस्तों video कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर video pasand aye तो video को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Video फिनिश करने से पहले दोस्तों एक बात आपको और बता देना चाहता हूं कि इंडियन एयरफोर्स में इस समय बहुत ज़्यादा भर्ती निकली हुई है और मैं डेली डेली एक video आपके लिए लेकर आता रहूँगा। अगर आप इंडियन एयरफोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं, आप टेन प्लस टू पास हैं तो आप इंडियन एयरफोर्स में भर्ती हो सकते हैं। लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर आपके लिए इंडियन एयरफोर्स से संबंधित जो भी न्यूज़ होती है वो लेकर आते रहते हैं। और दोस्तों उम्मीद करते हैं ये video भी आपको पसंद आई होगी। अगर video pasand aye तो video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई video के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।